नमस्कार, न्यूज अब्दर्वर के खास कारिकरम विशेश में आपका हर्दिक स्वागत है। इन दोनों वर्गों के लिए नेताओं ने ये घोशना की थी, बीजेपी के उन नेताओं ने जो ये कह रहे थे कि अगर उनकी सरकार बन गई तो वे इन दोनों वर्गों के लोगों को नियमित कर देंगे। परन्तु ऐसा नहीं हुआ है। महमानों का परिचर जो इस परिचर्चा में भाग लेंगे। बात करूं अगर करमचारी नेता के रूप में तो करमचारी नेता के रूप में उधित बधवरिया जी हैं। वो यहां करमचारीों का पक्ष रखेंगे। मैं बात करूं अगर वरिष्ट पतकार के रूप में तो वरिष्ट पतकार के रूप में अभिनाज जी रहेंगे जो समीच्छा करेंगे कि यह सारी समस्या है उसकी जड़ क्या है और यह हल कैसे है। सबसे पहला सवाल यहां पर आप से बनता है अभिनाज जी कि यह आप सारे परदरश को देख रहे हैं। पहले कॉंग्रेस दोहजार अठारा के घोष्णा पत्र में यह कहती है कि साब अगर वो सर्ता में आए तो अधिती गिद्वान अधिती सिक्षग इनको पर्मानिट किया दाएगा। परन्तु ऐसा हुआ नहीं। क्या हुआ है कि सरकार की पहले सब बादे उनको बादे किये थे कि हमारी सरकार आईगी तो हम आपको त्रोंस कर देगे। मगर अभी मन्दप्रदेश सरकार की आर्थिक हारत इतनी खराब है कि जैसा कि आपने करमचारियों के बारे में बोला और इनके बारे में इनको रखना अभी बहुत मुस्किल काम है चुकि अभी ओवर डाफ्ट एक हजार करोड का इनोंने फिर से लिया है और पहले लिया था तो अभी जो जिस तरीके की आर्थिक समस्या है अभी भी ये जो सरकार अभी बरतमान में है हमको नहीं लगता है कि इस तरीके का कोई वो कदम उठाएंगे और अब अथिती वालों को जी चाहिए था कि जो 28 जगे सा 28 जगे जगे इलेक्शन हो रहा है बहाँ पे इनको अंदोलन करना चाहिए ताकि आम पब्लिक को ये समझ में आए कि उन्होंने गोपाल में जो हमारे साथ वियोहर किया था कि हमारी सरकार आ जाएगी तो हम जी कर देंगे इसके बर्तमान वाली सरकार ने भी बोला था उन्होंने भी नहीं किया आपने भी नहीं किया तो मैं कहां जाऊंगा मिरे लिए कहां कौन सा रास्ता है बताइے आप इसपस बताइए या कोई time limit होना चाहिए कोई एक line देना चाहिए कि भाई आपका अगले जन्मरी तक हो जाएगा या मार्च के एंडिंग में हो जाएगा या राजस्त में साब से हम आपको ऐसा कर लेंगे वैसा कर लेंगे कोई भी बात इन्होंने अभी उनसे नहीं की है अस्वासन के वल जी देते रहे पैले उसी समय सरकार गिर गई सरकार गिरने के बाद में विचारे वो लोग व्याकुल हो रहे है और उस समय भी ठंडों में रहे अब फिर ठंड आने वाली है तो मेरे को ऐसा लगता है एक साल के करीब हो रहा है करमचारियों का मामला है आप करमचारी नेता है करमचारी संग को रेप्रेजेंट करते हैं और अधिकारियों को भी रेप्रेजेंट करते हैं मैं आप से जानना चाहूंगा कि यह जो समस्या है उनकी एक साल पहले भी वही समस्या थी अधिती विद्वानों की अधिती सिक्षभू की आज भी वही समस्या है। अधिती वही समस्या है। अधिती वही समस्या है। तो उसकता है इनका स rec Рाब मिलना चाहिए ? संजा जाने लगा है कि यह असेक नहीं है खास तोर पर सरकारी करमचारियों के बारे में बड़े अधिकारी तो अपना जैसे तैसे करते ही हैं काम आपको पता ही होगा कि आई एस अफसर हैं तो वो तो भगवान के बाद उनका ही नंबर है सीधे सीधे तो आई एस आई पीएस पे तो कोई प्रॉलम नहीं है पर यहां जो दिक्कत आ रही है वो इन करमचारियों पर आ रही है उन लोगों पर आ रही है और खास्तों पर सिक्षा जगत से जोड़े हुए लोग जो है जो राष्ट का प्रदेश का निर्मान करते हैं समाज का निर्मान करते हैं उनको अब यह समझ लिया गया है यह सबसरों की सला है तो सिक्छक जो हैं गोई सर्वे करते हैं घर घर जाके और विचारे बदब आप सोचिए कि जिनको पढ़ाने का काम है उनसे गलत तरीके से काम लेती है सरकार और इनको ऐसा लगता है कि इनका इस समाज में और इस सरकार में ना रहना या रहने का कोई आचित नहीं मगर और जो आफिसर्स हैं वो अपने तरीके से उसको डील करते हैं और यदि इसी तरीके से दो तीन साल और चला तो बीस साल की सर्विस वाला इस एज लिमिट क्रॉस हो जाएगी हमें ऐसा लगता है कि ये लोग इस तरीके का उसमें नहीं आएंगे तो इनके पास पड़ेगा बीस पच्छिस परसेंट लोग उनको फिर अपने देखिये सा मैंने कहा था और मैं कर रहा हूं जब तक वो एज बार हो जाएंगे तो हमको ऐसा लगता है कि जो सिक्षा नीती है और जो आपने बहुत अच्छी बात की प् करने के बावजूद भी आप उनकी तरफ यदी नहीं देख रहे हैं तो यह गलत बात है और यह जो एक प्रमपरासी बन गई है कि शिक्षा को सेकेंडरी ले रहे हैं सारी चीजें अब जो है वो निजी करण और निजी हातों में सौपने की बात हो रही है शिक्षा अगर निजी हातों में चली जाएगी तो उसके क्या फाइदे और नुकसान आपको नजर आते हैं देखी अभी सिक्षा पे एक कंपनी है दिली की जो गौर्णमेंट स्टेट से बातचीत कर रही है कि आप इतना पैसा खर्च करते हैं और उसका आउटपुट क्या है हम आपको आउटपुट कागच पे ऐसे ऐसे दे पाएंगे बच्चे ऐसे निकलेंगे ऐसे निकलेंगे आपके कई सिक्षक उन्होंने सर्वे किया पूरा कि कई सिक्षक गाउं में जाते ही नहीं है पहल थी उन्होंने स्कूलों को में कम से कम साट परसेंट सुधार कर लिया उसी टाइप का एक कई कंपनिया इनके साथ लगी हुई है कि आप हमें पूरे मध्वर्देश का वो दे दें उमेश सिक्षा को अब अबल दर्जे में मध्वर्देश में ला देंगे अब इसके बाद क्या होगा वो और जो गौर्णमेंट के सिक्षा के उनके साथ क्या बरताओ किया जाएगा वो आप भी जानते हैं जो प्राइविट सरकार आ जाएगी प्राइविट कंपनी आ जाएगी वो किस तरह से उनके साथ बहेवियर करेगी आपको यह मालूँ है बिजली विवाग में लोगों का क्या हाल हुआ मैं यहाँ आप से जानना चाहूँगा उदित जी यह अभी आपने जैसे उधारान सुना बिजली विवाग का ऐसे और भी मैक में हैं जो प्राइविट हातों में चले गए और उसके बाद से सिस्टम खतम हो गया चाहिए परिवन हो या बिजली विवाग हो दोनों को ही सरकार ने प्राइविटाइज कर दिया अब अगर शिक्षा विवाग से भी वो प्राइविटाइज करने की बात कर रहे हैं और प्राइविट कंपनियां आ रही है इस चेतर में तो इसमें गलग क्या है करमचारी काम भी तो नहीं करते हैं न शुद्दत से नहीं सर यह नहीं कह सकते करमचारी काम नहीं करते हैं लेकिन अगर निजी करन कर दिया, जी कम्पनियों को विक्रे कर दिया सिक्षा विभाब को, तो इसमें सरकार को तो फायदा है, लेकिन जो सास की सेवक हैं, जलता है, मिजी करन में जो भी ठेकेदारी परता हो जाएगी, आप भी जाते हो, कि गोवर्मेंट की जो विल्डिक ग तके अपना नौकत समझते हैं तक इस आसनी योजनाइन बढ़ देते हैं यह वाली जानकारी दो वो वाली जानकारी दो तो इसमें बस्त रहती है इसमें एक दिक्ता तोर आरही है, अधिजी कि बारबार सरकार ने अपने जिसको कहें एजेंडे में ये रखा कि नई सिक्षकों को जवाज ज़्यादा सुविधायां दी जाएं, जिन सिक्षकों को तीन हजार रुपे, छेजार रुपे वेतन मिला करता था, दिजे से शिंग के बाद भी वो गाउं में जाते नहीं हैं अपनी जगे किसी और को रख रखा काई हो ने तो और इस्तिती यह है कि गाउं के बच्चे पढ़ रहें आएं तो उनको ना तो वो मोटिवेट करते हैं ना गाउं में जाके बताते हैं परिजनों को पहले आपने भी देखा होगा उस यहाँ आप उस के शाक्षी रहे होंगे उस व्यवस्था के का अगर बच्चा स्कूल में नहीं आता था तो गाउं का जो भी सिख्चक परधान अध्यापक रहता था वो घर चला जाता था बर उनके पालक سے कहता था बच्चे के बालक से कर माश्या क्यूं है आपका बच परशेंट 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 ऐसे हूं ओ Señor lambda में अगर शिक्षण्ह में पानी नेशन यहां पर आगर भी किया परशेंट सेव ждब परश्रों तो अगर में inclus यह जानना चाहरा हूं आईए सबसरी दलील देते हैं कि जब पढ़ाना है नहीं है आपको शिक्षा विवस्ता सुधरनी है नहीं है तो करोड़ों रुपए आपके वेतन भक्तों पर क्यों खर्च किया जाए उससे अच्छा यह है कि प्राइवेट स्कूलों को फर्मिशन दे है वह तो अगर फीस बढ़ेगी तो वह तो समझ में आ रहा है कि गवर्मेंट खर्चा नहीं करेगी उस पर तो बाकी का पैसा जो है वह इदर उदर डाइवाट हो जाएगा विकास प्यार या बाकी की चीजों पार लेकिन बच्चों के बाटने में जैसा अभी मुफ्त्व है फिर भी और बटने लगेगा उन्हें जुगी देदी विजली देदी आपके ने कपड़े भी दे देंगे और हर महीं रोजगार का पैसा भी देदेंगे ऐसा कुछ करने लागी किसानों के ऊपर मजदूरों के ऊपर गेहुं बाटने में चावल मांटने में सिक्षा का इस तर निजी करन में आने के बाद और इस तर गिर जाएगा वो ठेकेदार तो माला माल हो जाएंगे जो इसका काम लेंगे लेकिन वो बच्चों का भरिष और अधर में हो जाएगा सरकार फायदे में रहेगी सरकार में बेटे हुए आला अपसर फायदे में रहेगी विलकुल आज भी फायदे में है विलकुल अबिना जी मैं आपसे जानना चाहूंगा कि अगर निजी करन होता है तो इसमें क्या नुकसान है क्या फायदा है देखिए उन्हों ने जिस तर का जो खर्चा है कुछ पैसा उससे निकाला जाएगा कुछ इसमें से बढ़ा के और उसका कमर्शियल उपी ओगा कामर्शियल उपी ऊगोग तो पैसा आएगा उनके पास मतलब माले अपने के मान लो दस चालिस हजार स्कूल हैं तो चालिस हजार में बीस परसेंट मतलब आदे फिप्टी परसेंट तो कम से कम ऐसी अच्छी जगे हैं वो गॉर्णमेंट की जमीने हैं तो वो उनका ये कहना है कि साथ मैं इसको इस तरीके से करूँगा खेल का अलग बनाऊंगा है ना व समय जाना चाहरा हूं कि अगर निजी करण हो जाता है तो इसमें जन्टा का नुकसान या फाइदा की देखते हूं देखे बर्तमान में जो हमें समझ में आ रहा है कि जो बीच में से पैसा एक तरह से पाइपलाइन में से बाहर चला जाता है वो एक तो दिखेगा प्राइविट सेक्टर में दूसरी वाज़े है कि उनका भी जो गौवर्नमेंट उनके उपर कुछ तो वो करेगी तो जी इनकी जो बेगार कोन करेगा बलकुल यहां मैं आपसे जानना चाहूंगा कि जी कि यह बात जो अविनाज जी उठा रहे हैं कि प्राइविटाइजिशन होने से कुछ फाइदे भी होते हैं नुक्सान तो है ही है कि आम उबहुकता जो है उसको महेंगी हो जाएगी स इच्छा पर बरतमान परवेश में हम देखें तो मध्यमवर्गी परिवार हो या और गरीब भी लोगों वो अपने बच्छों को प्राइवेट इसकूलों में पढ़ा रहे हैं सरकारी में पढ़ाते ही नहीं इंगे जिश्डा कई लगवू काई मिशन पर आख भी हुआ है नहीं दुनिया में जहां भी सास्की विभवूम का निजी करन हुआ है वहँ हमशा सिख्छा का इस्तर नीचा हो गया है निजी करन है और जहां भी सासन के हाथ में रहता है, सासन के हाथ में है, वो चाहे इस्टिक्ट हो जाए, जहां आपने बताया कि नहीं जाते हैं, ग्रामनी शेक्टरों नहीं जाते हैं, तो जिला प्रसासन के काम है, जिला प्रसासन अगर काईड है, बिना उनकी सेमति के नहीं हो सकता ऐसा अगर चंदर लोग ऐसा करते हैं कि सिक्षा पर जयान नहीं देते हैं सास की सेवग उनको आप टाइट कर सकते हो आपके अधीनस्त्य हैं उनके पुर्ट कारवाई कर सकते हो निजी करण में आप कुछ नहीं कर सकते हो कितना भी घब लगता है दूसरा सवाल आपने कहा कि पर आप जब शिक्षक जाही नहीं रहें अधिकांश्र ग्रामीन इलाकों की इस्तिति यह आप भी जानते होंगे जी कि जो रिजल्ट आते हैं गाउं के वह यह कहीं 40% आ रहें कहीं 30% आ रहें सब बच्चे फेल हो रहा हैं पढ़ने में उनकी रूची इसली नहीं क्योंकि टीचर खुद ही इंत्रस्टेट नहीं है में तो ऐसी इस्तिती में यह बदलाव करना ही। कि वहाँ जब प्राइवेट स्कूल चली रहा है तो भई ठीक है इसको भी प्राइवटाइज करते हैं तो पता यह चलता है सब इखटे करने आ जाते हैं कि आज से पड़ाई बंद प्रसासन के सामने हरताल नहीं चाकती है यह पूरा अभी आपको पता होगा एक नियम लाई थी पिछली सरकार और उसमें यह था कि शिक्षक अपनी हाजरी जो है डिजिटल देंगे यानि मोबाइल से वह बताएंगे पहुंचे य जो क्योंकि उसमें शिक्षक बंद गया था क्योंकि वहां जाना है उसको वर्टसप से अपनी जानकारी देना है और स्कूल नहीं जाओगे वहां थम इंप्रेशन लगेगा अगर वहां अगुठा आपने नहीं लगाया तो आजरी दर्ज नहीं हो रही तो उसके चक्कर में उन्होंने सबने विरूद कर दिया पैसा भी चाहिए आपको काम भी नहीं करेंगे आप तो कैसे चलेगा आपने खरने वाले चंद लोग थी जोगी आप ने ठीक हा अगर पुरा पूरा कर्मचारी रगत साथ होता है इसमें कोई दोर आई लेकिन इसमें चंद लोग हैं हम आप्से पिर कहरा है सासा नगर टाइड हो जाता है सक्थ हो जाता इह तो कोई ऐसा सिक्षक नहीं होगा ज कर देते हो तो पिंचान में आप से आना चाहूंगा कि क्या यह आईये सबस्वरों का और नेताओं का सुनियोजित खेल है कि धीरे-धीरे किसी व्यवस्था को इतना खराब कर दो कि वह उससे लोगों का भरोसा उड़ जाए फिर उसको प्राइबटाइस कर दो यही परिभन म हुआ और यही अब सिक्षा और स्वास्त में होने जा रहा है दोनों आपने बहुत अच्छी बात की हॉस्पटिल भी जा रहा है प्राइवेट सेक्टर में और यह भी जा रहे हैं उनका उन्होंने अनुमाल लगा है कि वह इतने हम पैसे दे रहे हैं और आदमी ठीक नहीं बोपाल आ रहा है वही प्राइवेट हो जाएगा और वहां पर उन्होंने इस तरीके से उनको इसकीम दिया वो तो इसकीम तो ऐसे देते हैं जैसे चुनाव में देते हैं जो प्राइवेट कंपनी ने काया कि देखिए साब आपके हां से इतने खिलाडी निकलेंगे अभी निकलते हैं खिलाडी निकलेंगे ऐसा करेंगे हम जी हमारा आदमी आएगा कूछ आएगा जी आएगा बच्चा सभेरे से साब तक नहीं पर आप देखिए दिली में केजरी वाल की सरकार ने सरकारी स्कूलों को भी बहतर कर लिया यहां मद्यप्रदेश में चाहें शिवरा काम हुआ है ऐसा लगे कि हाँ बच्चे जो हैं वो टॉप कर रहे हैं नहीं इसमें कुछ सिक्षक हैं अभी आपने सुना होगा राइसन में एक सिक्षक था जिसने पूरे स्कूल को बदल दिया है ना सब अपने पूरे गाउं के लोगों ने पेड़ लगाया जी कि या बच्चों को अच्छी एजुकेशन चाहिए जालत तर जो देखा गया है कि जितने भी सिक्षक है उनके बच्चे जालत तर प्राइविट इस्कूल में पढ़ते हैं ठीक है ना और दूसरी वाजे है वो जाना नहीं चाहेती जाना क्यों नहीं चाहेती चुकि इंटीरियर म मतलब उनके मन में जब तक बच्चों के पिरती भाव नहीं होगा जब तक वो बच्चों में वो भाव पैदा नहीं होगा और सरकारी स्कूल को जिस तरीके से केजरी वाल ने किया वो चमन भी बन सकता है और बहां पे चंदे से गाओं के भी ऐसे लोग हैं जो कुछ करना च योजना है मगर उसका जो लबो लबाब है वो यह है इस तरीके से है कि उसमें एक आदमी को थोड़ी सी हिम्मत जुटाना पड़ेगी और एक स्कूल को जो गौवर्मेंट का है उसको प्राइवेट जैसा बढ़ा के दिखाना पड़ेगा नहीं बीच में बीच में शिवरा जैसी भी रही वो उसका जिसको कहा है या पांचा हो गया एक तरीके से क्या आपको लगता है कि कई आईयस अफसर यह सोचते हैं कि ठीक है अपने तो कहां कमा के निकलने बस यह देखो हाँ उनका भी उस तरीके का डेडिकेशन नहीं प्रदेश के हिसाब से जो आपने का य थैसा बना दिया कि आप आप इसकोल जाएंगे तो बच्चा खुँच चल कर आता है कि आज हमें इसकोल जाना है उसको इस तरीके से मैगनेटिब बनाये जाता है कि बच्चे की एक्षा सकती बढ़ जाए ऑज्षा हमें आज इसकोलों बढ़ए कैसे अब जब कई तो आपन ट्रांसफर करने वही है वही है वही डेडिकेशन होना चाहिए हो पहले बीच में ऐसा भी हुआ था जिस जिले में इस तरह के सिक्षपों को रखना था तो जिले के ही लोगों को किया गया था ताकि वह वहां वैसा स्टफ नहीं मिल रहा है आप भी जानते हैं कि अगर किसी ग कि उसकीन बहुत अच्छी थी मगर एंड अफ करने के लिए उसमें आदमी दूर दरसता नहीं देखता है इसलिए ऐसा होता है मैं यहां उद्र जी आप से जानना चाहूंगा कि करमचारियों के साथ और उस खास्तों सिक्षकों के साथ यह बाहरी दिक्त है कि जैसे ही उनका ख्षक की कलती ही कम महाने जी दिल्यी का आप में उदार्ण दिया हूं सरकार अगर सक्थ होती है डिली में यही था करने मिए नहीं हो तो क्या करेंगी बृविये की सिक्षक की मिबस्ताइब अच्छी क्यों हो गई है और यह जो एक आएएस अवस्वरों की सोच है के साथ मतनम भाखवान के बाद अपने आपको वही मानते हैं सबके साब तो ये जिम्मेदारी क्या करमचारी संगठन बताते नहीं हैं क्या मुख्मिंधरी जी को ήा नीती नहीं ने लोघए तो जिला कलक्टर बबेस है रिचे करें इतने दीनों क्षह घृशूर्ण कोमिशनर्य आप जिला कलेक्टर आप भी जानते हो कि आई इस लौभी जो है वो सरकार चलाती है तो वो नहीं है तो आप विभागी तोर पर उनको बता दीजी साब ये इनका सुपर वीजन का अधिकार छील लिया जाए इन से इनको इस विवाग में पदस्ती ना किया जाए ताकि सिछा विव करेंगे और उनकी रहेगी ये नहीं पर दोग बैठेंगे तो वह जादा बेहतर काम करेंगे और उनकी रहेगी ये आया चरके और निकल लिए ये आप सबी में यह रही पावरपल रहती है चुकि पूरी तरह चलती है आई इस लोगी के कहने से जो भी योजनाय बनती है वह भी आई-स बनाती है करमचारी संगठन क्या कर रहे हैं क्योंकि आप तो आपको तो मद्यप्रदेश में रहना है आपको एक ही विभाग में रहना है तो जब आपको उस विभाग में रहना है तो आपकी responsibility fix होगी तो यह आप क्यों नहीं उठा देगे विवाग का प्रमुग जो हो वो भी उसी विवाग से ही प्रदोनना तो कर आए उसके बाद अभी आप देख रहे हो चोवीश अगस्त को 28 सितंबर को 28 अगस्त को कर्मचारियों की मांगों को यह के पुर्धेश प्रदेश में हैं अंचलन हो उड़क मेरे पास अनिस समय था और जन्ता के लिए भी यही बात माइने रखती है कि जो नेता उनके लिए भाषन देतेहें गोश्णाएं करते हैं कि साथ वो सक्ता में आ गए, तो आमुई की परिवर्थन लादेंगे वो ऐसा होता नहीं है, और जनता के हित में, करमचारियों के हित में और पूरी विवस्ता को सुधारने के लिए देटा काम ही नहीं कर रहे हैं और इसके लिए कही न कहीं सिस्टम में बैठा हर व्यक्ति जिम्मेदार है और इसमें सुधार आना चाहिए तभी व्यवस्ताइं सुध रहेंगे।